कि एलो फ्रेंड्स कैसे हैं सभी फ्रेंड्स आज हम देखेंगे कि HTML में आप ID को यूज करके कैसे आप अपने content को एडिट जाना styling दे सकते हैं अभी ID का हम यूज कैसे करते हैं और क्यों करते हैं इसके लिए हम आपको एक एक्जम्पल के रूप में दिखा दी हूँ यहां पर हमने कोई भी h1 टैग लिया है यहां पर कोशी भी टायप कर दो ऐसे मैं इसको जैसे ही इदर से ले करूंगी यहां पर आएगी हमारी output जै आगई h1 टैग सेम ही मैं दो h1 टैग ले लेती हूँ ऐसे इसको रिफ्रेश करो दो आगे मेरे पास टैक्स अभी आपनी क्या करना है h1 टैग को स्टाइल देना है इसका कलर चेंज करना है इदर से कर दो h1 टैग यह तो बहुत ही इज़ी है यहां पर बस कलर एड़ करो यहां पर क कलर चेंज ठीक है इसमें प्रॉब्लम क्या है मालों आपने एक बैब साइट बनाई है इसमें दस वारा बीस जितने भी पेज़े सोंगे हर पेज में एच्वान टैग यूज होता ही है तो जैसे ही आप इदर h1 टैग मेंशन करेंगे पूरी की पूरी बैब साइट में दो आइटी का नाम कुछ भी रख सकते हैं ठीक है उदर से h1 हमने जेवाल h1 लिया थे इसको हमने कलर दे दिया रैट और इस h1 को हमने दे दी आईटी को मेंशन करने के लिए हम यूज करते हैं है हैस्टैग एड का नाम हैस्टैग लगाना बहुत ही जरूरी है इससे पता चलता है कि ये है और इस पर यहां पर एक हम कलर केटे हैं इसका है तो यहां पर देखे जिसको आइड दी थी उसका color change हो गया अगर हम h1 tag को इदर से हटा देते हैं तब देखते हैं यह देखिए इसका ही color इसने change किया है बाकी किसी का नहीं जितने इदर से refresh करो जिस भी आपने h1 tag को color दिया होगा बस उसका color change होगा बाकी का color यह change नहीं करेगा इसके लिए हम ID यूज़ करते हैं तो यह बहुत ही ज्यादा यूज़ होती है जब आपने को website बनानी होती है तो next video में हम देखें कि एक class के थूरू कैसे हम अपने content को style दे सकते हैं